Hello everyone, my name is Parth and welcome back to my YouTube channel. हमने स्टार्ट किया है cell biology and biotechnology from SSC class 10 science 2 chapter number 8। आज देखेंगे इसका Lecture 4। लास्ट लेक्चर में जहां छोड़ा था वहीं से उठा करके हम आगे जाएंगे। तो हम देख रहे थे Biotechnology, जिसका आज देखेंगे page 92 and 93। If you are new to the channel, SUBSCRIBE करना, शेयर करना, वीडियो को लाइक भी करना। चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले बात करेंगे धंधे की, commercial applications of biotechnology. Commercial मतलब क्या? धंधा, पैसा। India is an agricultural country. India का प्राइमरी ऑक्यूपेशन अभी भी खेतीबाड़ी है। तो Biotechnology से खेतीबाड़ी में क्या चेंज आया वो हमें देखना है। तो सबसे पहले बात करते हैं क्रॉप Biotechnology की, बराबर है। अब इसमें पहली कहानी है हाइब्रिड सीड की। यह कहानी हमने लास्ट लेक्चर में देखी थी, किस तरह बनाया था hybrid seed, by cross pollination between two different breeds of the same species, बराबर है। वो दो फ्लावर थे, रेड कलर का, पिंक कलर का, देखा होगा ना आपने। तो देखो, genes of two different crops, two different crops of the same species और रिलेटेड स्पीशीज, उनका जीन्स रिकंबाइन किया जाएगा। क्या किया जाएगा? रिकंबाइन। कैसे? जो हमारे दो पेरेंट होंगे, मेल पेरेंट फीमेल पेरेंट, उनके बीच में क्रॉस पॉलिनेशन होगा एंड उन दोनों का कैरेक्टर्स कंबाइन होकर बेबी में जाएगा एंड उस बेबी को, ऑफस्प्रिंग को हम क्या बोलते हैं? हाइब्रिड बोलते हैं। करेक्ट है ना? तो एग्जांपल लेके बात करते हैं। मेरे पास लाल कलर के टमाटर हैं जो बड़े-बड़े हैं। कैसे हैं? बड़े-बड़े। एंड येलो कलर के टमाटर हैं जो छोटे-छोटे हैं। इन दोनों के बीच में अगर मैं क्रॉस करूं, रिप्रोडक्शन कराऊं, तो दोनों का कैरेक्टर कंबाइन होके हाइब्रिड बनेगा। तो देखो, हमारा जो बेबी है उसमें लाल वाले पेरेंट का कलर आया है एंड येलो वाले पेरेंट का साइज आया है, तो हमारा हाइब्रिड कैसा है? लाल है और छोटा है। समझ रहे हो? hybridisation काफी सिंपल सी चीज है। इस टेक्निक को अलग-अलग टाइप के फ्रूट्स बनाने के लिए यूज किया जाता है। This is specially useful for fruits. Market में अभी भी बहुत अलग-अलग टाइप के हाइब्रिड फ्रूट हमें मिलते हैं। सिट्रस फ्रूट होते हैं ना, मौसम्बी, संतरा, नींबू, टेंजरीन, उनके बीच में भी काफी ज्यादा hybridisation करके अलग-अलग वेराइटीज बनाई गई हैं। फील आया? दूसरी बात, genetically modified crops, GM crops, इसके बारे में भी आपको लास्ट लेक्चर में मैंने बताया था किस तरह बनते हैं ये। एक बैक्टीरिया होता है एग्रोबैक्टीरियम टूमीफैसियंस, वो बैक्टीरिया का प्लाज्मिड बाहर निकाल के हमने मॉडिफाई किया, फिर उस बैक्टीरिया ने प्लांट सेल को इन्फेक्ट किया, प्लांट सेल को मॉडिफाई किया, फिर प्लांट सेल का हमने टिश्यू कल्चर किया एंड पूरा प्लांट ग्रो किया, तब मुझे मिला जेनेटिकली मॉडिफाइड क्रॉप। करेक्ट है? फील आया? तो इस टेक्निक को यूज करके, जेनेटिक मॉडिफिकेशन को यूज करके कैसे टाइप के प्लांट बनाए जा सकते हैं। देखो, High yielding varieties. High yielding variety मतलब क्या? ऐसी वैरायटी जिसका ग्रोथ ज्यादा मिलता है, जिसका प्रोडक्शन ज्यादा मिलता है, H Y V, high yielding variety with resistance. किस चीज का रेजिस्टेंस? डिजीज का। हमारा क्रॉप्स ऐसा है जिनको डिजीज से फर्क पड़ता नहीं है, they are disease resistant. दूसरी बात, एल्कलाइनिटी। एल्कलाइनिटी क्या होती है? देखो, बहुत ज्यादा अगर केमिकल फर्टिलाइजर यूज किए जाते हैं, केमिकल फर्टिलाइजर्स बेसिक नेचर के हो सकते हैं, अल्कलाइन नेचर के हो सकते हैं, एंड अगर उनको एक्सेसिवली यूज किया जाए तो सॉइल कैसी हो जाएगी? एल्कलाइन। अब ऐसे सॉइल में बहुत सारे क्रॉप्स मर सकते हैं, डेड हो सकते हैं, लेकिन हमारे क्रॉप्स कैसे हैं? रेजिस्टेंट हैं, उनको अल्कलाइनिटी का फर्क पड़ता नहीं है, करेक्ट। फिर वीड्स, फूकने वाले वीड की बात नहीं हो रही है, क्रॉप के आजू बाजू जो अनवांटेड प्लांट ग्रो हो जाते हैं उनको बोलते हैं वीड्स। ये वीड हमारे क्रॉप के साथ कंपटीशन करते हैं न्यूट्रिएंट का, पानी का, सनलाइट का, तो काफी सारे क्रॉप्स की जो ग्रोथ होती है वो अफेक्ट हो जाती है। हमारे क्रॉप्स मॉडिफाइड क्रॉप कैसे हैं? रेजिस्टेंट हैं, उनको वीड से भी फर्क पड़ता नहीं है। फिर बात करते हैं कोल्ड की, ठंडी। काफी सारे प्लांट ठंड में सिकुड़ जाएंगे, मर जाएंगे, लेकिन हमारे प्लांट रेजिस्टेंट हैं टू कोल्ड एंड ड्रॉट। पानी की कमी, डिहाइड्रेशन, बहुत सारे प्लांट अफेक्ट होंगे, मर जाएंगे, हमारे प्लांट रेजिस्टेंट हैं, सर्वाइव कर सकते हैं ऐसे कंडीशन में भी। तो ये हो गए जेनेटिकली मॉडिफाइड क्रॉप। और भी काफी सारी बातें आपको बतानी है, चलिए थोड़ा आगे जाते हैं। तो बात करते हैं BT cotton की। Biotechnology का सबसे बड़ा फील आपको इसी टॉपिक में मिलेगा, बहुत ध्यान से सुनना। हमारे पास एक बैक्टीरिया है, ऊपर लिखा हुआ है वो अभी मत पढ़ो, ध्यान से सुनो। मेरे पास एक बैक्टीरिया है, उसका नाम है बैसिलस थुरिंजेंसिस। क्या नाम है? Bacillus thuringiensis. ये बैक्टीरिया एक टॉक्सिन, एक हार्मफुल केमिकल प्रोड्यूस करता है, ठीक है। तो कहना इसे टॉक्सिन प्रोड्यूस करना is a character of that bacteria. उस बैक्टीरिया का कैरेक्टर है टॉक्सिन प्रोड्यूस करना, and characters are controlled by genes. तो कहना इसे सिंपल भाषा में इस बैक्टीरिया के अंदर टॉक्सिन का एक जीन होगा, बराबर है। हम उस जीन को कट करके बाहर निकाल सकते हैं, इसको हम बोलेंगे बीटी जीन। बीटी मतलब क्या? Bacillus thuringiensis. अब पढ़ो sentence, a gene has been isolated. Isolated मतलब क्या? Separated from the bacteria Bacillus thuringiensis. And इसका क्या करूं मैं? काट के बाहर तो निकाला, तो इसका करेंगे क्या? It will be integrated with the gene of cotton. Cotton plant का जो डीएनए होगा, जो जीन होगा, उसके साथ हम इस जीन को ऐड कर देंगे, मर्ज कर देंगे, इंटीग्रेट कर देंगे। करके देखते हैं।
देखो नीचे ये जो कलरफुल वाला दिख रहा है वो क्या है? It is the gene of cotton. Cotton का डीएनए है, उसके साथ हम बीटी जीन को इस तरह से ऐड कर देंगे, मर्ज कर देंगे। हमने कॉटन के डीएनए को मॉडिफाई किया हुआ है। कहानी समझ रही है, स्टोरी समझ रही है? तो अब मुझे एक बात बताओ, अगर मैं इस कॉटन प्लांट को ग्रो करूं तो क्या उस प्लांट के लीफ में, उसके कॉटन में टॉक्सिन प्रोड्यूस होगा? बिल्कुल होगा। एंड एक बात बताऊं, कॉटन प्लांट के ऊपर ना एक कीड़ा अटैक करता है, उस कीड़े का नाम है बॉल वर्म। कौन सा वर्म? Ball worm. तो अब आगे क्या होगा सुनो। Due to this the toxin which is fatal for bollworm, bollworm को मारने वाला toxin, it is produced in the leaves and balls of cotton. Cotton के लीफ में बॉल्स ऑफ कॉटन मतलब क्या है, जो व्हाइट कलर का आपको कॉटन दिख रहा है ना, उसको बॉल्स ऑफ कॉटन बोलते हैं। उसके अंदर भी टॉक्सिन बनेगा। एंड जब वो कीड़ा बॉलवर्म लीफ को चबाएगा तो क्या होगा? If the bollworm will feed on the leaves, the toxin will destroy its alimentary canal. उस कीड़े का एलिमेंट्री कैनाल, उसका जो डाइजेस्टिव सिस्टम है वो डिस्ट्रॉय हो जाएगा and the bollworm will die. Bollworm मर जाएगा। काफी इंटरेस्टिंग कहानी है। अब आप पूछोगे, हंड्रेड परसेंट कमेंट में पूछोगे, क्या हम अगर कॉटन के लीफ को खाते हैं या फिर उस कॉटन को खाते हैं, क्या हम भी मर जाएँगे टॉक्सिन से? पहली बात, आप कॉटन क्यों खा रहे हो? क्या आपके पास खाने के लिए दूसरा कुछ नहीं है? एंड दूसरी बात, मान लो कि मेरे बेडरूम में काफी सारे मच्छर घूम रहे हैं एंड मैंने काला हिट स्प्रे किया। By the way, the video is not sponsored by Kala Hit, सिर्फ एग्जांपल है। मैंने काला हिट स्प्रे किया, मच्छर मर गए, लेकिन क्या मैं मरा? मैं तो नहीं मरा। सिंपल भाषा में जो हिट के अंदर पॉइजन है ना, वो पॉइजन का quantity is not sufficient to kill you. ठीक है, मच्छर मरेंगे, आप नहीं मरोगे, अनलेस वो बाटली खोल के पूरा हिट में पी जाता हूं तो बात अलग है। तो उसी तरह से यहां पर भी लीफ के अंदर एंड कॉटन के बॉल्स के अंदर जो टॉक्सिन है, it is not sufficient, it is not potent enough to kill you. समझ रहे हो? आप नहीं मरोगे, खाओ, जाओ कॉटन खाओ। कूल। यही टेक्निक यूज करके हमने बनाया है BT brinjal. Brinjal मतलब क्या? बैंगन। Same story, BT brinjal variety is developed by using the gene isolated from Bacillus thuringiensis. Bacteria में से जीन काट करके बाहर निकाला, बीटी जीन। इस जीन को हमने बैंगन के ब्रिंजल के डीएनए के साथ मर्ज कर दिया। इसको खा के भी आप नहीं मरोगे। और पहली बात, उसकी क्वांटिटी सफिशिएंट नहीं है टू किल you. And बैंगन आप पका कर खाओगे तो जब आप उसको कुक करोगे ना, तो वो जो टॉक्सिन है वो डिसइंटीग्रेट हो जाता है, डिस्ट्रॉय हो जाता है, टूट जाता है। समझ में आई बात? यहां तक क्लियर है? चलिए थोड़ा आगे जाते हैं। तो बात करते हैं golden rice की। अब देखो यहां पे आपको एक जीन दिख रहा है, सेगमेंट ऑफ डीएनए दिख रहा है, डीएनए का टुकड़ा। सुनो, this is the gene synthesizing beta carotene. Synthesizing मतलब क्या? Producing beta carotene. Beta carotene क्या है? सुनो, beta carotene is a chemical जिसको अगर मैं खाऊं तो मेरी बॉडी बीटा कैरोटीन को कन्वर्ट करके, यूज करके विटामिन ए बनाती है। क्या बनाती है? Vitamin A. नहीं समझा? बीटा कैरोटीन को मैंने खाया, मेरी बॉडी बीटा कैरोटीन को यूज करके क्या बनाएगी? Vitamin A. ठीक है, तो can I से beta carotene is like a raw material, a starting material to make vitamin A. And vitamin A का काम क्या है? आपकी जो आईसाइट है, आपकी जो आंख है, उसको मेंटेन करना, अच्छे कंडीशन में रखना। सिंपल। तो हमने क्या किया, हमने इस जीन को, बीटा कैरोटीन वाले जीन को राइस के साथ, चावल के डीएनए में ऐड कर दिया, मर्ज कर दिया। तो हमारा जो चावल बनेगा ना, राइस, वो ऐसा थोड़ा हल्का सा ऑरेंज कलर का दिखता है, एंड इसको हम बोलते हैं golden rice because of the colour. ये ऑरेंज क्यों दिखता है? बिकॉज बीटा कैरोटीन जो केमिकल है उसका कलर ऑरेंज कलर का होता है, कलर ऑरेंज कलर का ऑरेंज होता है, तब जाके ये राइस आपको golden rice ऑरेंज दिखता है। एंड ऐसे काफी सारे लोग होते हैं, पेशेंट्स होते हैं जिनमें विटामिन ए की डेफिशिएंसी है, कमी है, तो उनको ये चावल देकर उनकी जो डेफिशिएंसी है उसको क्योर किया जा सकता है। समझ रहे हो? बीटा कैरोटीन, एक बात याद रखना, बीटा कैरोटीन विटामिन ए नहीं है, it is a raw material जिससे विटामिन ए आपकी बॉडी बनाती है। बिल्कुल क्लियर हो गई बात। अब as compare to the normal variety, this variety which has been developed in 2005, ये golden rice कब बनाया गया था? 2005 में। It contains 23 times more amount of beta carotene. इस golden rice में कितना ज्यादा बीटा कैरोटीन है? 23 times more beta carotene than the normal rice. समझ रहे हो? फील आ रहा है? कूल। आज की अगली पेशकश Herbicide tolerant plant. देखो हमने क्या बोला था, weeds affect the growth of main crop. Weed क्या होते हैं? अनवांटेड घटिया प्लांट्स जो हमारे क्रॉप के आजू बाजू ग्रो होते हैं। ये वीड क्रॉप के साथ कंपटीशन करते हैं, न्यूट्रिएंट का, पानी का, सनलाइट का, स्पेस का, जगह का। And because of the competition हमारे क्रॉप की ग्रोथ अफेक्ट हो सकती है। तो अब इन वीड को मारने के लिए एक केमिकल स्प्रे किया जाता है। देखो कीड़े मारने के लिए पेस्टिसाइड स्प्रे करते हैं, वैसे ही वीड को मारने के लिए हर्बिसाइड, एक केमिकल है उसका नाम क्या है, हर्बिसाइड, उसको स्प्रे किया जाता है। लेकिन प्रॉब्लम है, if the herbicides are used to destroy the weed, it will affect the main crop. हमारा क्रॉप भी अफेक्ट हो सकता है, मर सकता है। तो हमने क्या किया, हमने Biotechnology के मदद से हमने Herbicide tolerant plant डेवलप किया। मतलब ऐसा प्लांट जिसको हर्बिसाइड से फर्क पड़ेगा नहीं, कितना ही हर्बिसाइड स्प्रे कर लो वीड मरेगा लेकिन आपका क्रॉप मरेगा नहीं। तो अब फायदा क्या है इससे? So now it has become possible to selectively destroy the weed. Weed को, अनवांटेड प्लांट को चुन चुन कर सिलेक्टिवली हम मार सकते हैं एंड हमारा क्रॉप अफेक्ट होगा नहीं। सिंपल है कहानी। तो बात करते हैं Biofertilizer की। बायो मतलब लिविंग ऑर्गेनिज्म, मतलब बैक्टीरिया। फर्टिलाइजर इज समथिंग जो प्लांट को न्यूट्रिशन देता है। तो कहना इसे Biofertilizer मतलब अ बैक्टीरिया, एक टाइप का बैक्टीरिया जो प्लांट को न्यूट्रिशन देगा, उसको हम क्या बोलेंगे, Biofertilizer. एंड आजकल ऐसा ट्रेंड चल रहा है, केमिकल फर्टिलाइजर हम यूज नहीं करेंगे, उसके जगह पर हम Biofertilizer यूज करेंगे। So due to the use of biofertilizers instead of chemical fertilizer, क्या फायदा होगा, कुछ एडवांटेज भी होना चाहिए। नंबर वन, नाइट्रोजन फिक्सेशन। क्या होता है नाइट्रोजन फिक्सेशन? देखो, हमारा जो एटमॉस्फेयर है उसमें काफी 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 सारा नाइट्रोजन प्रेजेंट है, लेकिन वो नाइट्रोजन प्लांट्स डायरेक्टली एब्जॉर्ब नहीं कर सकते। ये हमने नाइन्थ में पढ़ा है। एक बैक्टीरिया होता है राइजोबियम, ये राइजोबियम सॉइल में प्रेजेंट होता है एंड प्लांट के रूट में भी प्रेजेंट होता है। क्या करता है ये बैक्टीरिया? हवा में जो नाइट्रोजन है, एटमॉस्फेरिक नाइट्रोजन, उसको ये बैक्टीरिया पकड़ता है। क्या करता है? पकड़ता है, ट्रैप करता है एंड उसको कन्वर्ट करता है into nitrates, nitrites, amino acids, chemicals which are present in the soil, and तब जाके प्लांट उसको एब्जॉर्ब कर सकता है। इस प्रोसेस को बोलते हैं नाइट्रोजन फिक्सेशन। सिंपल भाषा में conversion of atmospheric nitrogen into nitrates and nitrites. तो एक बात बताओ, ये राइजोबियम प्लांट को न्यूट्रिशन दे रहा है, तो राइजोबियम क्या है? Biofertilizer है। समझ रहे हो? A bacteria which provides a living organism which provides nutrition to the plant is called as biofertilizer. And एक और फायदा है, सेकंड फायदा है फॉस्फेट सॉल्यूबलाइजेशन। देखो, हमारा जो सॉइल है ना, सॉइल के अंदर इनसॉल्यूबल फॉस्फेट कंपाउंड प्रेजेंट होते हैं। इनसॉल्यूबल फॉस्फेट कंपाउंड मतलब पानी में डिसॉल्व नहीं होंगे, एंड अगर वो डिसॉल्व नहीं होंगे तो हमारा प्लांट उसको एब्जॉर्ब नहीं कर पाएगा। तो सॉइल में ऐसे कुछ बैक्टीरिया होते हैं जो इस इनसॉल्यूबल फॉस्फेट को कन्वर्ट करते हैं इनटू सॉल्यूबल फॉस्फेट कंपाउंड, सॉल्यूबल है तो पानी में डिसॉल्व होगा एंड हमारा प्लांट उसको एब्जॉर्ब कर पाएगा। तो biofertilizer यूज करने का दो मेजर फायदा क्या है? एक तो नाइट्रोजन फिक्सेशन हो रहा है, प्लांट को नाइट्रोजन मिल रहा है, एंड दूसरा फॉस्फेट सॉल्युबलाइजेशन हो रहा है जिससे प्लांट को फॉस्फोरस मिल रहा है। तो these two abilities are improved because of biofertilizer. समझ रहे हो? मुद्दा बहुत सिंपल है। तो मार्केट में कौन से कौन से biofertilizer यूज किए जाते हैं? देखो, mainly the bacteria such as rhizobium number one, azotobacter, nostoc, anabaena and azolla, ये सारे बैक्टीरिया यूज किए जाते हैं एज Biofertilizers. सिंपल, आगे चले, कूल। तो यहां हमारा क्रॉप Biotechnology खत्म हुआ। अब तक सारी एग्रीकल्चर की बातें चल रही थी, तो अब फाइनली बात करते हैं एनिमल्स की। Let us understand animal husbandry, पशुपालन। Animal husbandry में Biotechnology यूज करके दो मेन टेक्निक्स यूज की जाती है, ठीक है। We have two main methods. Number one, artificial insemination. Artificial insemination क्या होता है, बहुत ध्यान से सुनना। लास्ट लेक्चर में हमने फॉरेन बुल, एग्जॉटिक बुल की बात की थी, जर्सी, होल्स्टीन। ये लोग क्या करते हैं, ऐसे एग्जॉटिक बुल का सीमेन इंपोर्ट करते हैं। क्या इंपोर्ट करते हैं? सीमेन। फिर उस सीमेन को आर्टिफिशियली हमारी जो गाय है, इंडियन काउ, उसके वजाइना के अंदर इंट्रोड्यूस किया जाएगा आर्टिफिशियली। इस प्रोसेस को आर्टिफिशियल इंसेमिनेशन बोलते हैं। तो because of this जो बच्चा होगा वो कैसा होगा? हाइब्रिड बच्चा होगा, because सीमेन किसका है? एग्जॉटिक बुल का है। गाय कैसी है? देसी गाय है, हमारी इंडियन काउ है। तो जो बच्चा होगा वो हाइब्रिड होगा। So this is a hybridisation technique. ध्यान से सुनना, आर्टिफिशियल इंसेमिनेशन क्या है? एक hybridisation टेक्निक है। कूल। सेकेंड टेक्निक, इसको बोलते हैं embryo transfer. Exactly same as IVF, in vitro fertilization, test tube baby हमने पढ़ा था ना। यहां पर ये लोग क्या करते हैं ना, पेट्री डिश में काफी सारे एम्ब्रियोज क्रिएट किए जाएंगे, 50, 100, 200 एम्ब्रियो, एंड फिर वो एम्ब्रियो अलग-अलग काउ के अंदर, गाय के अंदर इंप्लांट किया जाएगा, उसके यूट्रस में इंप्लांट किया जाएगा। तो एक बात बताओ मुझे, एट अ टाइम बहुत सारे हाइब्रिड बच्चे, हाइब्रिड ऑफस्प्रिंग पैदा किए जा सकते हैं एंड हाइब्रिड्स की क्वांटिटी बढ़ाई जा सकती है। Are you understanding? तो ये दोनों मेजर टेक्निक कौन सी? आर्टिफिशियल इंसेमिनेशन, जहां पर सीमेन वजाइना के अंदर इंट्रोड्यूस किया जा रहा है artificially, and embryo transfer which is similar to test tube baby. ये दोनों टेक्निक hybridisation के लिए यूज की जाती है Animal husbandry में। ठीक है, तो इसका फायदा क्या?
इस टेक्निक से क्वांटिटी एंड क्वालिटी ये दोनों चीजें इंप्रूव होंगी ऑफ मिल्क। हमारी जो हाइब्रिड काउ होगी, गाय होगी, वो ज्यादा क्वांटिटी में दूध देगी एंड ज्यादा अच्छा क्वालिटी का दूध देगी। एंड जो मीट होता है, बीफ होता है, उसका भी क्वांटिटी एंड क्वालिटी इंप्रूव होगा। एंड अगर ये टेक्निक्स शीप में करी जा रही है तो जो वुल होता है उसका भी क्वांटिटी एंड क्वालिटी इंप्रूव होने वाला है। मतलब इन शॉर्ट जितने सारे एनिमल प्रोडक्ट्स होंगे उनका क्वांटिटी एंड क्वालिटी इंप्रूव होगा because of hybridisation techniques. Simple है। चलिए थोड़ा आगे चलते हैं। तो यहां करते हैं कुछ Question answers. मैंने ये क्वेश्चंस सैंपल पेपर में से लिए हैं, प्रीवियस ईयर के जो पेपर हैं उनमें से लिए हैं एंड एक्सरसाइज से लिए हैं, सारी चीजें कंबाइन की हैं। आइए देखते हैं। Rewrite the following wrong statements after correction. Statement गलत दिया हुआ है, उसको हमें करेक्ट करना है। देखते हैं। Changes in genes of the cell are brought about in non genetic technique. मुझे बताओ जीन में जो चेंज आता है that is a genetic technique, तो करेक्ट क्या करना है, नॉन जेनेटिक टेक्निक के जगह पर जेनेटिक टेक्निक लिख देंगे। ये हमने लास्ट लेक्चर में देखा था। दूसरा सवाल, gene from Bacillus thuringiensis is introduced into soybean. नहीं, कहां इंट्रोड्यूस किया जाता है, कॉटन में या फिर ब्रिंजल में, तो लिख देना वहां पर। फिर write the definition of the following terms, define करना है। Biotechnology, इसकी डेफिनेशन हमने देखी है, बहुत ही सिंपल है। Biotechnology is bringing about artificial genetic change, genetic modification and hybridisation in organism for human welfare, हमारे भलाई के लिए या स्वार्थ के लिए। एंड दूसरा डेफिनेशन लिख दो, जेनेटिकली मॉडिफाइड क्रॉप। अब ये थोड़ी सी टेढ़ी मेढ़ी डेफिनेशन है, ध्यान से सुनना। Crops developed with desired character, एक नए कैरेक्टर वाला क्रॉप हमने डेवलप किया, कैसे? By integrating a foreign gene with their genome. Simple भाषा में एक नया जीन, ठीक है, फॉरेन का जीन लेकर हमने प्लांट के डीएनए में ऐड कर दिया। जीनोम लिखा है ना, जीनोम मतलब डीएनए। एक नया जीन हमने प्लांट के डीएनए में इंटीग्रेट कर दिया एंड ऐसा क्रॉप जो जेनेटिक मॉडिफिकेशन से बना है उसको क्या बोलेंगे, जेनेटिकली मॉडिफाइड क्रॉप। सिंपल है डेफिनेशन। जीनोम मतलब डीएनए, डीएनए ही, कुछ अलग नहीं है, कंफ्यूज मत हो जाना, ठीक है। चलिए तीसरा सवाल क्या बोलता है, methods like artificial insemination and embryo transplant are used for, कहां यूज किए जाते हैं, animal husbandry में, अभी देखा हमने। कूल। फिर फोर्थ क्वेश्चन, अब यहां पर मेरिट्स ऑफ Biotechnology पूछा है, Biotechnology के फायदे, उसकी अच्छी बातें, अच्छी चीजें, एंड काफी सारे खाली डब्बे दिए हुए हैं जो हमें भरने हैं।
डब्बा number 1, increase in per hectare yield, मतलब सिंपल भाषा में क्रॉप का प्रोडक्शन इंक्रीज हुआ है, लास्ट लेक्चर में पढ़ा है। Development of disease resistant variety, ऐसा प्लांट जो बीमार नहीं पड़ता, बीमारी को फाइट करता है। Minimise expense on disease control, disease control का जो खर्चा है वो बच जाएगा, कम हो जाएगा। Development of fast fruit setting variety, ऐसे प्लांट बनाए हैं जिसपे फ्रूट फटाफट आते हैं तो फ्रूट का प्रोडक्शन बढ़ जाता है। Animal husbandry में हमने एम्ब्रियो ट्रांसफर पढ़ा, आर्टिफिशियल इंसेमिनेशन पढ़ा। Development of stress resistant variety last lecture में देखा था। हाइब्रिड सीड हमने बनाए and genetically modified crop, BT cotton, BT brinjal, golden rice. अब एग्जाम में ऐसा सवाल आ सकता है फॉर 3 मार्क्स, एंड अगर 3 मार्क के लिए पूछा जा रहा है तो 6 खाली डब्बे होंगे। कितने? 6 खाली डब्बे, आधे मार्क का एक डब्बा, ठीक है। तो एटलीस्ट 6 तो पढ़ के जाना, इसमें से याद रख लेना, काफी सिंपल है। फिर ये वाला सवाल मेरा फेवरेट, 5 क्वेश्चन दिए हुए हैं, 5 क्वेश्चन का आंसर लिखना है 5 मार्क के लिए। ये पूछा गया था मार्च 2020 के पेपर में फॉर 5 मार्क्स, क्वेश्चन 4 में आया था ये। Cool, what is biotechnology, definition लिख दो, bringing about artificial genetic change, hybridisation in organisms, खत्म हो गई बात। Give one use of biotechnology, कोई भी एक यूज लिख दो, कहां यूज किया जाएगा। Using of various abilities of microbes, yogurt बनाने के लिए, अल्कोहल बनाने के लिए, पढ़ा था लास्ट लेक्चर में। Give one commercial use of biotechnology, कहां यूज किया जाता है, क्रॉप Biotechnology, तो लिख देंगे biotechnology is used in agriculture to improve the yield, yield मतलब क्या, प्रोडक्शन, एंड अलग-अलग वेराइटीज प्रोड्यूस करने के लिए hybridisation करके। फिर पूछा है write 2 bacterial examples of biofertilizer, rhizobium, azotobacter हमने पढ़ा, एनाबेना, नॉस्टॉक, अजोला लिख देना। Write 2 names of crops genetically modified, BT cotton, BT brinjal, golden rice, 2 लिख दो। इससे ज्यादा straight forward and simple question exam में आ ही नहीं सकता, बहुत ही ज्यादा सिंपल है, अच्छे से करके जाना, ठीक है। एंड ऐसे टाइप के क्वेश्चंस ही आते हैं। अब ये वाला सवाल है क्वेश्चन 6, शॉर्ट नोट लिखना है Biotechnology पे, प्रोफेशनल यूज पे। ये तुम्हारा एक्सरसाइज का क्वेश्चन है एंड इतना बड़ा आंसर है। ऐसे क्वेश्चंस एग्जाम में मैंने तो आज तक नहीं देखे ना मैंने सैंपल पेपर में देखे हैं, लेकिन ये वाला जो आंसर है ना वो काफी ज्यादा सिंपल है एंड इसको यूज करके ही आप ऑब्जेक्टिव्स भी सॉल्व कर सकते हो। तो I would suggest ये वाला आंसर पढ़ लो और समझ लो। एंड ये सारे पॉइंट्स हमने लास्ट लेक्चर में डिस्कस किए हुए हैं, सेम पॉइंट्स हैं, ठीक है। हट जाता हूं, स्क्रीनशॉट ले लो, चाहिए जो करना है कर लो, ठीक। फिर आता है क्वेश्चन 7, Write a comparative note on usefulness and harmfulness of biotechnology. ये भी तुम्हारा एक्सरसाइज क्वेश्चन है, लेकिन this is a personal response question. इसका आंसर आपके टेक्स्ट बुक में दिया हुआ नहीं है। एंड मेरी गारंटी चाहिए तो मेरे बाल कटवा दूंगा, ऐसा क्वेश्चन आपके एग्जाम में नहीं पूछा जाता है, अब तक तो नहीं पूछा गया है, ना सैंपल पेपर में ना बोर्ड एग्जाम में। फिर भी आप में चुल है, आप में खुजली है तो पढ़ लेना इतना बड़ा आंसर। इसका आंसर टेक्स्ट बुक में नहीं दिया है, this is out of text book question. ठीक है, रीड कर लेना एक बार चाहिए तो, just for your understanding. And फिर यहां समाप्त करते हैं आज की कहानी। आई होप सारे मुद्दे, सारे पॉइंट, सारी कहानियां क्लियर हैं। हमने Question answers भी किए हैं, उनको प्रैक्टिस करना, अच्छे से पढ़ लेना। ठीक है, वीडियो अगर अच्छा लगा है तो लाइक करना, शेयर करना, SUBSCRIBE करना, बेल आइकन को मंदिर के घंटे की तरह बजा के चले जाना। And as usual thank you very much for watching.